मोदी सरकार अपनी मनमानी करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। इसकी बानगी पिछले साल तब देखने को मिली थी जब अनुच्छेद 370 लागू करने के लिए सरकार ने समूचे विपक्ष को ही कैद कर लिया था। जब तक फैसले पर विवाद चलता रहा तब तक विपक्ष को खामोश कर दिया गया। अब जब वक्त गुजर गया तब सरकार ने विपक्ष को भी रिहा कर दिया। मंगलवार को पूर्व मुख्यमंत्री Mehbooba Mufti की रिहाई कर दी गई, जिसके बाद वो सरकार पर जमकर बरसी।
हुकूमत के खिलाफ आवाज़ उठाने की कीमत पूर्व मुख्यमंत्री Mehbooba Mufti को अपनी आज़ादी खोकर चुकानी पड़ी। 5 अगस्त 2019 के फैसले को लेकर मोदी सरकार ने विपक्ष की आवाज़ बंद कर दी। विपक्ष के नेताओं को घर में ही कैद कर दिया कि ना बाहर निकलेंगे और ना ही बोलेंगे, न सरकार का राज खोलेंगे। इसीलिए सरकार ने Farooq Abdullah से लेकर Omar Abdullah और Mehbooba Mufti को घर में ही बंद कर दिया था। लेकिन लंबे समय के बाद उनकी रिहाई कर दी गई। पहले Farooq Abdullah, फिर Omar Abdullah को छोड़ा गया। वहीं अब चौदह महीने बाद Mehbooba Mufti को भी आजाद कर दिया गया है। रिहा होते ही उन्होंने मोदी सरकार को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि मैं एक साल से ज्यादा अरसे बाद रिहा हुई हूँ। पाँच अगस्त के काले दिन का काला फैसला हर पर मेरे दिल और रूह पर वार करता रहता है। ये कैफियत जम्मू कश्मीर के तमाम लोगों की रही होगी। कोई भी शख्स उस दिन की डाकाजनी और बेइज्जती को कतई भूल नहीं सकता। सभी को इरादा करना होगा कि जो दिल्ली दरबार ने 5 अगस्त और गैर आईनी, गैर जमहूरी और गैर कानूनी तरीके से हमसे छीन लिया, उसे वापस लाना होगा। उसके साथ साथ जिस तरह से कश्मीर मसला, जिसके लिए हजारों लोगों ने अपनी जानें न्यौछावर कर दी, उसको हल करने के लिए जद्दोजहद जारी रखनी होगी। ये राह कतई आसान नहीं है, लेकिन इसके लिए जद्दोजहद जारी रखनी होगी। मैं चाहती हूँ कि तमाम जेलों में बंद लोग अब रिहा किए जाएं। मुफ्ती के तेवर से साफ है कि वो मोदी सरकार पर नरम रुख अख्तियार करने को तैयार नहीं है। अब उनका गुस्सा फूटना तो लाजमी है। जब सरकार विपक्ष को इस कदर खामोश करेगी, महीनों तक बंद रखेगी, तो किसी का भी गुस्सा बढ़ेगा। लेकिन सरकार के कदम पर न सिर्फ विपक्ष बरस रहा है, बल्कि पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ने भी एक सख्त टिप्पणी की थी। Mehbooba Mufti की बेटी इल्तिजा की याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कहा था कि किसी को कब तक नजरबंद रखा जा सकता है। इस मामले में 15 अक्टूबर को सुनवाई करनी तय की गई थी। इसके पहले ही प्रदेश सरकार ने महबूबा को मुक्त कर दिया, लेकिन इस रिहाई के बाद सरकार का रुख अभी तक नहीं बदला है। वो फैसले पर अपनी पीठ थपथपा रही है, जिस पर सियासत फिर से गरमानी तय है। db live ki report.
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।